नमस्कार दोस्तों के चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों आज हम बात करनी वाले हैं डाक सरकल के बारे में कितना भी खुबसुरत चहरा हो अगर आखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं तो ये खुबसूरती को बिगाड कर रख देते हैं आखों के नीचे काले घेरे कई कारणों से हो सकते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ जेनेटिक कारणों के बारे में अगर आपकी फैमली में किसी को भी माता पिता, भाई बहन, दादा दादी किसी को भी अगर डाग सरकल की प्रोब्लम है तो आपको भी ये समस्या हो सकती है दूसरा है पोशक तत्वों की कमे सही खानपान नै होने की वज़े से सरीर में पोशक तत्वों की कमे हो जाती है जिसकी वज़े से आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं विटामिन A, विटामिन B12, C, D, खून की कमी, आइरन की कमी से भी आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं। आँखों को ठीक से आराम नए मिलने की वज़े से भी आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं। अगर आप लंबे समय तक कम्पीटर पर काम करते रहते हैं और देर रात तक फोन चलाते हैं या फिर अगर आपकी नीद पूरी नहीं हो रही है तो भी आपकी आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं सूरज की रोसनी या फिर जादा जरापती ने सिगरट पीने से भी आँखों के नीचे काले घेरे बन जाते हैं तो अगर आप पूरे तरह से डाक सरकल ठीक करना चाते हैं तो सबसे पहले आपको उन कारणों को दूर करना होगा जिसकी वज़े से डाक सरकल होते हैं क्योंकि जब तक आप जिस कारण से डाग सरकल हो रही हैं उस कारण को ही दूर नहीं करोगी तब तक आप चाहे जितने भी उपचार कर लीजे डाग सरकल ठीक हो ही नहीं सकते सबसे पहले आपको अपनी डाएट अच्छी रखनी होगी इसके लिए आपको अपनी डाएट ऐसे रखनी होगी जिस डाएट में सभी पोशक तत्व सही मात्रा में हूं इसके लिए आपको दूद, दही, मक्षन, पालक, राजमा, हरी पत्तेदार सबजिया और सभी दाले अपनी आहार में सामिल करनी होगी और जो मासा हार है उन्हें मचली और अंडे का सेवन करना होगा दूसरा आपको अपनी आखों को आराम दिलाना होगा इसके लिए आपको कम से कम 7-8 घंटे की नींद लेनी होगी और आप कोशिस करें कि आप फोन या कम्पिटर पर ज़्यादा समय तक काम ना करें और जब भे आप घर से बाहर निकले तो आप आखों के नीचे संस्क्रेन लगाए और संग्लास पहने पानी खूप पिये और सरीर में पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होने दे अब मैं आपको डाख सरकल यानी काले घरे होने के कुछ उपचार बताओंगे सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ बादाम का तेल इसके लिए आपको रोज रात को अपने फेस को अच्छे से साफ करने के बाद अपने आखों के नीचे बादाम कत्ते लगाना है और हलके उंगलियों से मसाज करने है ऐसा आप कम से कम पांच मिनट करें रोज ऐसा करने से कुछे दिनों में आपके डार्ग सरकल पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे दूसरा है आलू एक छोटे आलू को काट कर स्लाइस बना ले और फिर आलू का रस निकाल ले उस रस को रूई के फोहे की मदद से अपनी आखों पर रखें इससे भी आपको डार्ग सरकल में काफी फायदा पहुँचेगा तीसरा है टी बैग्स आखों के काले घेरे कम करने के लिए आप इस्तमाल किये गए टी बैग्स का भी उप्योग कर सकते हैं टी बैग्स को कुछ देर के लिए फ्रिज में रखतीजे और जब ये ठंडे हो जाएं तो इन्हें अपनी आखों पर रखें इससे आपको डाख सरकल में काफ़ी आराम मिलेगा चोथा है संत्रे का रस संत्रे के रस में गलीसरीन को एक साथ मिला लीजे और रोजाना आखों के आसपास इसे लगाईए ऐसा करने से आपको डाख सरकल में बहुती आराम मिलेगा पाँचवा है ऐलोवीरा एलुविरा जेल को रोज रात को आँखों के नीचे लगाईए पंद्रा मिनट के बाद धो लीजे और फिर नारियल का तेल लगाईए ऐसा कुछ दिनों तक करने से आपके डार्ग सरकल चले जाएंगे आसा करती हूँ आपको ये सभी जानकारी अच्छी लगी होगी और आसा करती हूँ आपको ये सभी जानकारी अच्छी लगी होगी और बताए गए सभी तरीके आपके लिए फाइदे मन साबित होगे और ये सभी तरीके पूरी तरह से सुरक्षित हैं